ऐसे में सजगता और आपसी सौहार्द सौहार्द को कैसे बनाए रखना है, कोई अगर आग लगाने की कोशिश करे उससे कैसे बचना है, इन सब का के लिए सतर्कता जरूरी है। अमन समिति उन सबका अनुरोध भी करती है और अमन समिति इस चीज़ों का प्रचार प्रसार भी करने का प्रयास में लगी रही है, लगी हुई है कि लोग ऐसे ओकेजन्स पर जैसे होता है ना कि जब हम कोई आयोजन करते हैं तो ऊपर बिजली का कर तार जा रहा है उसमें ना सट जाए तो क्या-क्या तैयारियां की जानी चाहिए। कहीं आग लग जाए तो अग्निशामक रखते हैं बड़े बड़े आयोजनों में, या बड़ा पंडाल कहीं लगाया है तो तो शॉर्ट सर्किट ना हो जाए तो उसकी तैयारियां रखते हैं। तो कोई आ करके उकसा के कहीं आग लगा के आप आपको लड़वा ना दे, इसके लिए भी तैयारियां होनी चाहिए पहले से ही। कमेटी, चाहे हिंदू का पर्व हो या मुस्लिम का पर्व हो, पहले से ही अमन समिति या फिर सभी धर्मों का कोई समूह गांव स्तर पर, शहर स्तर पर बन के तैयार होना चाहिए, जो इन सब चीज़ों की भी मॉनिटरिंग करे कि कोई लगा न दे झमेला और आपस में पब्लिक लड़ते रहे।
ये बिहार की बात करें तो बिहार के लोग काफ़ी सजग होते हैं। यहाँ कहा जाता है कि गंगा जमुना जो तह तहजीब है, दोनों धर्म के तमाम धर्मों के लोग रहते हैं, धर्मनिरपेक्ष। फिर आपको क्या लगता है कौन लोग हैं जो समाज को तोड़ना चाहते हैं? देखिए वक्त बदला है, सोशल मीडिया का ज़माना है और बिहार में एक अच्छी पहल है कि जब इस तरह के भड़काऊ चीज़ों को, एक पक्षीय चीज़ों को दिखाया जाता है तो प्रशासन थोड़ा सजग होता है और सोशल मीडिया उन इलाकों में नेट कनेक्शन को बंद कर दिया जाता है। कई सारे ऐसे उदाहरण हैं। फिर आपको लगता होगा कि कुछ मुट्ठी भर लोग हैं जो नहीं चाहते हैं कि सब लोग अमन चैन से रहें देश में, प्रदेश में।
हाँ देखिए, कौन लोग चाहते हैं, किन लोगों को इससे लाभ मिलता है? निश्चित ही राजनीति से जुड़े लोगों को इससे लाभ मिलता है। कई आप देख ही रहे हैं भारत में राजनीति में जाति और धर्म दोनों को पार्टियां महत्व देती है। जाति को तोड़ना चाहिए, जातिवाद को, धर्मवाद को हमारा संविधान भी कहता है, लेकिन फिर भी पार्टियां इस पे लगी है क्योंकि उसको वोट का लाभ मिलता है। लोगों को, लोगों के लिए काम, लोगों के लिए सड़कें बनवाकर, लोगों के लिए स्कूल बनवाकर, हॉस्पिटल बनवाकर, उनके दिन प्रतिदिन की जो आवश्यकता है उसकी पूरा, उसको पूरा करके और उनको प्रभावित करके वोट मांगने से बहुत आसान होता है। जाति धर्म में उलझा दो, लड़ा दो, तो उसमें कुछ ज़्यादा मेहनत नहीं करना पड़ता है। लोग लड़ते हैं और फिर एकजुट होकर कोई इधर कोई उधर वोट करता है। तो निश्चित तौर पर देखिए, ये छुपाने की बात नहीं है, भारत में आप कहानी भी पढ़ते थे लेकिन वो हकीकत है कि एक आ, कुछ मांस का टुकड़ा हिंदू मंदिर में रख दिया और वही ग्रुप मांस कुछ टुकड़ा।